ऋषिकेश में कल से लगेगा आरएसएस का चिंतन शिविर। संघ प्रमुख मोहन भागवत लेंगे शिविर में हिस्सा। शिविर में संघ के कार्यों की होगी समीक्षा। संघ के कार्यों के विस्तार पर भी होगी बात।
गोरखपुर में कारोबारी मनीष गुप्ता की हत्या के मामले में भी आज सुनवाई। दिल्ली की सीबीआई कोर्ट में रखी जाएगी दलीलें। सीबीआई ने मामले में लखनऊ की विशेष अदालत में दाखिल किया था आरोप पत्र।
आज इलाहाबाद हाईकोर्ट में वाराणसी के काशी विश्वनाथ मंदिर ज्ञानवापी मस्जिद के मामले में होगी सुनवाई। आज से डे टू डे बेसिस पर हो सकती है सुनवाई।
आज जल शक्ति मंत्री स्वतंत्र देव सिंह जालौन आएंगे। दोपहर 3:15 बजे सैदनगर गांव में रक्तदंतिका और अक्षरा देवी मंदिर में करेंगे पूजा अर्चना। शाम 4:15 बजे अकौड़ी बैरागढ़ धाम में शारदा मां के दर्शन करेंगे।
आज मुख्तार की जमानत याचिका पर लखनऊ कोर्ट में होगी सुनवाई। शत्रु संपत्ति मामले में जमानत की याचिका मुख्तार ने की थी दायर। पुलिस पहले ही मामले में लगा चुकी है चार्जशीट।
अमरोहा के जयओम नगर में शॉर्ट सर्किट से चलती कार बनी आग का गोला। कार चालक ने बामुश्किल बचाई अपनी जान। शहर की पौष मार्केट में कार में आग लगने से हड़कंप।
मथुरा के दरेसी रोड पर ट्रांसफार्मर में आग लगने से बाजार में अफरा तफरी का माहौल। सूचना देने के बाद भी वक्त पर नहीं पहुंची दमकल की गाड़ी। आग लगने का कारण बताया जा रहा है शॉर्ट सर्किट।
गर्मी आते ही फायर सीजन में वनों में आग लगने की घटनाएं शुरू हो गई हैं। बड़कोट के जंगलों में लगी भीषण आग। वन संपदा के साथ छोटे छोटे पौधे जलकर खाक हो रहे हैं।
जौनपुर के कुसरना के पास डामर लदे ट्रैक्टर ट्रॉली में लगी आग। चलती गाड़ी में अचानक लगी आग। आग की तेज लपटों के साथ ट्रैक्टर जलकर खाक हुआ।
कानपुर में रेवमोती मॉल में संदिग्ध परिस्थितियों में लगी आग। आग लगने से मॉल में मचा हड़कंप। मॉल में मौजूद सभी लोगों को वक्त रहते बाहर निकाला गया। बड़ा हादसा होने से टला।
बांदा में भैंस को नहलाने गए दो बच्चों के गड्ढे में डूबकर मौत हो गई। सूचना पाकर
बांदा में भैंस को नहलाने गए दो बच्चों के गड्ढे में डूबकर हुई मौत। सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस ने गोताखोरों की मदद से बच्चों को बाहर निकाला और अस्पताल पहुंचाया। डॉक्टर्स ने दोनों बच्चों को मृत घोषित किया। आगरा के गढ़ी भदौरिया में लगी ग्रीन गैस की लाइन में आग। करीब एक घंटे तक सड़क पर उठती रही आग की लपटें। ग्रीन गैस की पाइपलाइन में हुए रिसाव ने पकड़ी आग।
जौनपुर पुलिस ने मुठभेड़ में 20,000 के इनामी अपराधी को गिरफ्तार किया है। जवाबी फायरिंग में बदमाश के पैर में लगी गोली। जलालपुर के अकबरपुर गांव में मुठभेड़ हुई। मुखबिर की सूचना पर बदमाश को पकड़ा गया।